Welcome to our channel pharma lecture. So guys, कैसे हो आप सब? हमने स्टार्ट किया था यूनिट फिफ्थ का lecture टू तक और ये lecture थ्री है जिसमें हम लोग पढ़ेंगे buffer in pharmaceutical and biological system. ये गाइस जनरली अगर क्वेश्चन आता है तो सेवन मार्क्स में आएगा और मोस्ट ऑफ द टाइम आया हुआ है। और जो सेकंड टॉपिक मैं कवर करूँगा buffer isotonic solution, वो टेन मार्क्स या फिर सेवन मार्क्स में every year most of the time आया हुआ क्वेश्चन है। तो गाइस देख लो, अगर आप आ, बस ये वाले वीडियो को अगर कंप्लीट देखते हो तो आपके इजीली एटलीस्ट टेन मार्क्स आ जाएंगे और सेवनटीन भी आ सकते हैं। एटलीस्ट कुछ नहीं तो टेन तो आ रहे हैं ना गाइस। तो देखते हैं वीडियो को, को। और सबसे पहले हम लोग देखेंगे बायोलॉजिकल बफर सिस्टम को। तो बायोलॉजिकल बफर सिस्टम में सबसे पहला आता है ब्लड। जो हमारा ब्लड का पीएच है वो सेवन पॉइंट फोर होता है। जो हमारा ब्लड है वो मेंटेन करके रखता है, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो कंटेन करता है कार्बोनिक एसिड या बाइकार्बोनेट और एसिड या alkaline sodium salt phosphoric acid के, जो कि एक्ट एज बफर यानी बफर जैसा बिहेव करते हैं, जिसकी वजह से जो भी कुछ भी चेंजेस होता है यहाँ पे तो ये मेंटेन कर देते हैं हमारे ब्लड के पीएच को कि सेवन पॉइंट फोर ही रहने चाहिए। Second one is lacrimal fluid, जिसको हम लोग टीयर्स भी बोलते हैं, और इसका पीएच जो है वो भी सेवन पॉइंट फोर ही होता है और इसका जनरली रेंज होता है सेवन टू एट के बीच में। यूरिन की बात करें तो इसका सिक्स होता है, स्लाइटली एसिडिक होता है पीएच इसका। जो पीएच रेंज होता है यूरिन का अगर कम हो गया है, जो हमारा नॉर्मल रेंज होता है उससे अगर कम हो गया है तो क्या होगा कि H प्लस आयन जो है वो एक्सक्रीट हो जाएंगे किडनी से, जिसकी वजह से जो पीएच है वो मेंटेन हो जाता है। सो, आगे हम देखते हैं। तो गाइस हम देख रहे हैं, हम लोग बायोलॉजिकल हमने कंप्लीट कर लिया है, अब हम pharmaceutical बफर देख रहे हैं। तो pharmaceutical बफर जनरली हम इसमें देखेंगे जो बफर सॉल्यूशन होता है उनका हम यूज़ करते हैं ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशन के फॉर्मेशन में, मतलब फॉर्मुलेशन जो भी है तो उसमें जो बफर हमें चाहिए होता है, बिकॉज इसका भी तो हमें इतना ही पीएच रेंज रखना है, ज़्यादा चेंजेस ना हो। तो अगर हम मिक्स करते हैं बोरिक एसिड को और मोनोहाइड्रेट सोडियम कार्बोनेट को, तो हमें क्या मिलेगा, एक बफर सॉल्यूशन मिलेगा और जिसका पीएच रेंज कितना होगा, फाइव टू नाइन। और जो सोरेनसन है इन्होंने प्रपोज किया था एक मिक्सचर जो कि सॉल्ट होगा किसका, सोडियम फॉस्फेट का। इसके सॉल्ट को आपस में सॉल्ट के मिक्स करके एक मिक्सचर जो बनता है वो एक्ट एज बफर, और उसका पीएच रेंज कितना होता है, छः से आठ पीएच रेंज होता है। सो गाइस, और ये लास्ट में एक है मिक्सचर है बोरिक एसिड का, सोडियम कार्बोनेट एंड NaCl। जो बोरिक एसिड है, सोडियम कार्बोन सोडियम बोरेट है और सोडियम क्लोराइड है NaCl, इन सबको आपस में मिक्स करेंगे, एक जो मिक्सचर तैयार होगा उसका उसका पीएच रेंज कितना होगा, सेवन टू नाइन। और ये गाइस जितना भी आप ये पीएच रेंज देख रहे हो, five to nine, six to eight, seven to nine, ये सब बफर है, लाइक हमें पीएच को मेंटेन रखने में काम आते हैं। और ये सब यूज़ कहाँ हो रहा है, pharmaceutical बफर में। सो गाइस नेक्स्ट देखते हैं हम लोग buffer isotonic solution.
सो गाइस अब हम नेक्स्ट टॉपिक देख रहे हैं buffer isotonic solution. इसको आपको बहुत अच्छे से समझ आना चाहिए बिकॉज इसी से क्वेश्चन बनता है टेन मार्क्स और कम से कम सेवन मार्क्स। तो देख लो गाइस, इसको आपको अच्छे से क्लियर करना है। तो buffer isotonic solution, जो isotonic solution होते हैं ये कॉज नहीं करते हैं स्वेलिंग या फिर कॉन्ट्रैक्शन टिश्यू का, जो कि आ, कोई भी हमें मतलब डिस्कम्फर्ट फील नहीं करवाते हैं जब ये इंजेक्ट करवाते हैं हमारे आइस में, नसल ट्रैक्ट या फिर ब्लड में। सो, अब हमें एक टर्म पढ़ना है ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस क्या होता है? वाटर मॉलिक्यूल, अब वाटर मॉलिक्यूल का मूवमेंट होता है लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन में अगेंस्ट सेमी परमेबल मेम्ब्रेन। तो गाइस जैसा कि आप ये देख सकते हो, आ, ये ये मैंने बना दिया, आपने ऑस्मोसिस देखा होगा। यहाँ पे कुछ मॉलिक्यूल्स हैं और इधर वाले रीजन का लो कंसंट्रेशन है और इधर वाले रीजन का हाई कंसंट्रेशन है। तो लो कंसंट्रेशन से मूव हो रहे हैं कहाँ पे? हाई कंसंट्रेशन में अगेंस्ट सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, बीच में सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है। और यहाँ पे जो प्रेशर, और हमें एक और टर्म पढ़ना है ऑस्मोटिक प्रेशर। जो ये ऑस्मोटिक प्रेशर है ये प्रिवेंट करता है ऑस्मोसिस को, जो वाटर मॉलिक्यूल का मूवमेंट है उसको। सो, आगे हम देख सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो आइसो ऑस्मोटिक सॉल्यूशन होते हैं या isotonic solution होते हैं। ये ऐसे सॉल्यूशन होते हैं जिनका ऑस्मोटिक प्रेशर सेम होता है, चेंजेस नहीं होता है। जो हाइपरटोनिक सॉल्यूशन है, अभी हाइपोटोनिक बताऊंगा बट पहले हाइपरटोनिक जो सॉल्यूशन होते हैं इनका जो ऑस्मोटिक प्रेशर है वो ज़्यादा होता है 0.9% वेट बाई वॉल्यूम NaCl से। इस सिचुएशन में जो हमारा सेल है वो श्रिंक हो जाता है और रिंकल्ड। जो हाइपोटोनिक सॉल्यूशन की बात करें तो ये ऐसा सॉल्यूशन है जिनका ऑस्मोटिक प्रेशर कम होता है 0.9% वेट बाई वॉल्यूम NaCl से, सोडियम क्लोराइड से। इस सिचुएशन में जो सेल है वो वाटर को एब्जॉर्ब कर लेता है एक तरह से और स्वेल हो जाता है, और फाइनली अगर ऐसी स्वेल रहा तो बर्स्ट होगा, जनरल सी बात है। और ये बर्स्ट होने को हम लोग क्या बोलते हैं? हीमोलाइसिस। सो अब यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं, हम लोग आ, कुछ आ, ये आ, यहाँ पे आप देख सकते हो guys, hypertonic solution, isotonic solution और हाइपोटोनिक सॉल्यूशन, इन तीनों का मैंने एग्जांपल दे रखा है। एक सेल है जो नॉर्मल है और जो सेल है अगर हाइपोटोनिक हाइपरटोनिक सिचुएशन में क्या होता है वो श्रिंक कर जाता है, एकदम पतला हो जाता है। और isotonic solution में एकदम सेम ऑस्मोटिक प्रेशर इसका सेम होता है, बट हाइपोटोनिक में क्या होता है, हाइपोटोनिक में वो बढ़ जाता है यानी स्वेल हो जाता है और ज़्यादा स्वेल होने से बस्ट हो जाता है। सो आगे हम टोनिसिटी पढ़ते हैं। सो गाइस ये देख सकते हो मेरे पास एक क्वेश्चन पेपर है और इस क्वेश्चन पेपर में क्या पूछा गया है, डिफाइन टोनिसिटी, जो कि अभी हम पढ़ेंगे, और differentiate between isoosmotic and isotonic solution, describe the method that use to adjust pH and tonicity, तो ये भी हम पढ़ेंगे अभी तुरंत। तो गाइस मैं आपको पहले सोच रहा था क्वेश्चन पेपर दिखा देता हूँ जिससे आपको समझ आएगा कि हाँ एवरी ईयर इस यूनिट से इस टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं कि नहीं। तो एक बार वो आया तो इस बार क्या आया, define pharmaceutical and biology बायोलॉजिकल बफर, एक ये हो गया। और define buffer isotonic solution, describe method for adjustment tonicity, तो वो हम देखेंगे अब, वीडियो को करता हूँ। तो गाइस अब हम देख लेते हैं टोनिसिटी को। टोनिसिटी क्या होता है, तो ये मेज़र होता है ऑस्मोटिक प्रेशर ग्रेडियंट का किसी भी दो सॉल्यूशन को जो कि सेपरेट होते हैं सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से, और इनको मेज़र करा जाता है मोल पर लीटर से। और नेक्स्ट टॉपिक वन इज, इसी के अंदर पढ़ना है हमें मेजरमेंट ऑफ टोनिसिटी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर फर्स्ट आता है हीमोलाइटिक मेथड। हीमोलाइटिक मेथड में क्या होता है कि आरबीसी का आरबीसी है तो इसको हमें डिफरेंट सॉल्यूशंस में डालना है और चेक करना है जो आरबीसी है लाइक वो स्वेल हो रहा है, श्रिंक हो रहा है, या फिर जो जैसा कंडीशन हमने डाला था बिल्कुल वैसे ही सेम सिचुएशन में है। तो हमने देखा सबसे पहले हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में, जैसा कि हमें हमने पढ़ रखा था हाइपरटोनिक सॉल्यूशन क्या होता है। तो हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में जब हमने आरबीसी को डाला तो क्या हुआ कि जो ये सेल है वो श्रिंक कर गया due to movement of fluid. जो मूवमेंट हुआ फ्लूइड का वो आउटसाइड द सेल, यानी सेल के बाहर। तो गाइस जो आरबीसी है वो पूरा श्रिंक हो गया। और बात करें हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में, तो इस टाइम में क्या हुआ कि जो फ्लूइड का मूवमेंट था वो इनसाइड यानी सेल के अंदर आया और वो स्वेल कर गया। और in isotonic solution, isotonic solution में क्या हुआ, जो सेल है वो सेम रह गया बिकॉज जो अंदर की साइड इनसाइड और आउटसाइड फ्लूइड का मूवमेंट था वो इक्वल था, इस वजह से एकदम जैसा था वैसे ही सेम रह गया, सेल में कोई चेंजेस नहीं आया। बात करें कॉलिगेटिव मेथड जो कि सेकंड मेथड है इसके अंदर, तो ऐसा सॉल्यूशन जिनका टोनिसिटी सेम होता है उनका कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी भी सेम होता है। और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी जैसे कि lowering of vapour pressure, depression of freezing point, तो ये सब हो गए कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। और जो टोनिसिटी होता है किसी भी सॉल्यूशन का उसको हम डिटरमाइन कर सकते हैं by measuring its colligative property से भी। अब हम देख लेते हैं मेथड्स ऑफ एडजस्टिंग टोनिसिटी। तो इसमें टू है, एक तो क्लास वन मेथड है और second one is class two method. Class one method में आता है cryoscopic method, NaCl equivalent method, और क्लास टू मेथड में आता है स्प्राउल्स मेथड और White Vincent method. One by one दोनों के बारे में हम लोग देखेंगे, बहुत ही सिंपल वे में गाइस देखेंगे। तो सबसे पहले जो है हमारा क्लास वन मेथड, इसको हम लोग देखते हैं। तो इस मेथड में क्या होता है कि हमें NaCl को ऐड करना होता है ड्रग्स ड्रग सॉल्यूशन में ताकि हम टोनिसिटी को एडजस्ट कर पाए। तो इसमें टू मेथड्स होता है, जैसे कि हमने देखा था ऊपर अभी। First one is cryoscopic method. Cryoscopic method में क्या होता है, इसका हम यूज़ करते हैं ताकि हम कैलकुलेट कर पाए how much salt is needed, कितना सॉल्ट की हमें ज़रूरत है कि हमें एक आइसोटोनिक प्रिपरेशन मिलेगा हाइपोटोनिक सॉल्यूशन यानी प्रिपरेशन से। तो इसके लिए एक फॉर्मूला है W percent equal to zero point five two minus A upon B. तो डब्लू परसेंट जो भी हमने सॉल्ट यूज़ किया है यानी सब्सटेंस यूज़ किया है, और ए जो यहाँ पे ए है वो क्या है, फ्रीजिंग पॉइंट है वन परसेंट सॉल्यूशन अनएडजस्टेड सॉल्यूशन का, और बी जो पॉइंट है वो क्या है, फ्रीजिंग पॉइंट है वन परसेंट सॉल्यूशन का एडजस्टिंग सब्सटेंस, जिसमें सब्सटेंस हम लोग एडजस्ट करेंगे। तो गाइस अब हम देख लेते हैं बी जो कि NaCl equivalent method है। इसमें क्या होता है कि जो अमाउंट है NaCl का ग्राम में वो इक्विवेलेंट होता है one gram of that drug use. तो यहाँ पे जो फॉर्मूला आता है E equal to seventeen L iso by M, M molecular weight of drug, E NaCl equivalent और एल आइसो जो है वो कांस्टेंट होता है। लाइक जो भी हम मटेरियल यूज़ करेंगे, जो भी सब्सटेंस यूज़ करेंगे उनका अलग वैल्यू की। अब क्लास टू मेथड में क्या है कि हमने उसमें NaCl use किया था तो इसमें हम वाटर यूज़ करेंगे, ये चेंज याद रखना गाइस। और वाटर ऐड करते हैं कि इसमें ड्रग सॉल्यूशन में एक सफिशिएंट अमाउंट में, ताकि फॉर्म हो isotonic solution. तो पहला आता है वाइट विंसेंट, फिर स्प्राउल मेथड। तो वन बाई वन दोनों के बारे में पढ़ेंगे। वाइट विंसेंट मेथड में यह है कि this method involves addition of water. Addition of water इसमें हम करते हैं ताकि ये uh, हमें दे given amount of drug to make isotonic solution. जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो फॉर्मूले में गाइस, इसका ये फॉर्मूला आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और याद रखना है। टू मार्क्स में भी गाइस ये क्वेश्चन आता है वाइट विंसेंट मेथड के बारे में, तो ये फॉर्मूला अच्छे से आपको याद रहना चाहिए ध्यान से। V equal to W multiply by E multiply by triple one point one. तो वी जो है वॉल्यूम ऑफ isotonic solution जो कि prepared by adding water in drug. W क्या है, weight of drug in gram, और ई क्या है, इक्विवेलेंट वेट ऑफ ड्रग, और ट्रिपल वन पॉइंट वन क्या है, कांस्टेंट है। और जो स्प्राउल मेथड है ये जनरली इसका मॉडिफाइड वर्जन है, यानी मॉडिफिकेशन है वाइट विंसेंट मेथड का। इसमें जो हमने डब्लू देखा था वाइट विंसेंट में, उसकी जगह पे जीरो पॉइंट थ्री इस आ, हमें पुट करना है। तो वी इक्वल टू क्या हो गया, zero point three multiply by E multiply by triple one point one, तो क्या आ गया V equal to three three point three three E. तो ये गाइस इक्वेशन हमें मिल जाता है। और guys thanks for watching our video. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और गाइस नोट्स के लिए डिस्क्रिप्शन में Telegram link है, Telegram link पे ज्वाइन हो जाओ या फिर Pharma lecture सर्च करना, Pharma lecture सर्च करने से ज्वाइन कर लोगे आप हमारे टेलीग्राम पे। So thanks for watching our video.